नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal Patel और आज हम देखेंगे इलेवंथ मार्च गुरुवार के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। भारत के Insurance Sector में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी विदेशी प्रत्यक्ष निवेश, यानी किसी एक कंपनी में more than ten percent share holding by foreign entities, तो इसके लिमिट को 49% से बढ़ाकर 74% करेंगे, ऐसा नए Budget में बोला था। और उसके लिए Insurance Act में amendment यानी संशोधन किया जाएगा, ऐसा कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। तो स्वाभाविक है अभी कुछ दिनों तक इसकी पूरी Explained सीरीज़ और अलग-अलग कॉलम की इसके फेवर में और अगेंस्ट में चलते रहेंगे। वो सारी चीज़ कुल मिलाकर हम लोग पढ़ लेंगे win21 Series जो Economy के अपडेट सीरीज़ मेरी चल रही है। तो अभी रोज़ इसका जो भी खबर आएंगे तो हम एक एक करके पढ़ने नहीं बैठेंगे। Economy का ही नाम लिया है तो कुछ और भी समाचार एक साथ देख लेते हैं। RBI का एक प्रॉम्प्ट corrective action framework यानी PCA framework. कुल मिलाकर RBI अलग-अलग बैंकों पर निगरानी रखता है और फिर ऐसे बैंक जिनकी प्रॉफिटेबिलिटी कम है, बासेल थ्री नॉर्म्स के लिए जिनके पास कैपिटल कम है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स जिनकी बढ़ रही है, तो ऐसे कमज़ोर बैंकों को डिपेंडिंग कि वो कितने कमज़ोर हैं उनको रिस्क कैटेगरी वन टू थ्री में आइडेंटिफाई करते हैं और फिर उन पर RBI अगर अलग-अलग रिस्ट्रिक्शन लगा देती है कि आप अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को सैलरी नहीं दे पाएंगे, आप नए ब्रांच नहीं खोल पाएंगे, आपको डिपॉजिट में पैसा आ रहा है उसका इतने परसेंट से ज़्यादा आप लोन में नहीं दे पाएंगे। और अगर बहुत ही कमज़ोर रहे, रिस्क कैटेगरी थ्री में भी चलता ही रहे वो, तो एक दिन RBI उसका मर्जर भी कर सकता है, जैसे वो लक्ष्मी विलास बैंक का डीबीएस के साथ किया गया। खैर तो एक आईडीबीआई बैंक भी ये PCA framework में थी, लेकिन अब उनके ये सब प्रॉफिटेबिलिटी इंप्रूव हुई, एनपीए कम हुई, ऐसा सब देखते हुए RBI ने उसे PCA framework से निकाल दिया है। PCA framework क्या है वो हमें पता होना चाहिए। इसमें कौन सा बैंक है या नहीं है वो डायनामिकली चेंजिंग इन्फॉर्मेशन है। UPSC एग्जामिनर इंटेलिजेंट होते हैं तो डायनामिकली चेंजिंग इन्फॉर्मेशन में से प्रश्न नहीं निकालते, क्योंकि वो तो आंसर की गलत भी हो जाए। आईडीबीआई आज है कल नहीं, परसों वापस आ जाए, तो ध्यान रखिए। बाकी Economy में जो समाचार हैं वो सब technical financial things not so important for our exam. Bharat के यूट्यूबर्स उनको गूगल कंपनी वीडियो बनाने पर जो एडवर्टाइजमेंट रेवेन्यू देती है, कुछ बार ये होगा कि भारत के व्यक्ति ने यूट्यूब वीडियो बनाया, अमेरिका के लोग देख रहे हैं और वो एडवर्टाइजमेंट भी देख रहे हैं, तो वहाँ से भारत के यूट्यूबर को जो इनकम हुई, तो अमेरिकन सरकार कहती है इस पर फिफ्टीन परसेंट, थर्टी परसेंट या जीरो परसेंट टैक्स लगे। वो डिपेंड करता है कि आपके देश ने अमेरिका के साथ कोई टैक्स एग्रीमेंट साइन किया है कि नहीं। उस हिसाब से भारत के यूट्यूबर्स का फिफ्टीन परसेंट टैक्स कटेगा, साउथ कोरिया का जीरो कटेगा। ये जो पूरी चीज़ें अपनी एग्जाम में काम की नहीं, माइक्रोस्कोपिक पर्टिकुलर सेगमेंट की बात हो रही है, सो don't waste time. पूरे भारत के सभी इन्वेस्टमेंट या पूरे भारत के सभी बिजनेसमैन पे कुछ बड़ी चीज़ लगने वाली हो तो हमने तैयार करना चाहिए। दूसरा मुद्दा है AT1 Bonds. वो बैंकों को बासेल थ्री नॉर्म्स के साथ कंप्लाई करने के लिए जो एडिशनल कैपिटल जमा करना होता है उसका एक तरीका हो सकता है बाज़ार में AT1 bond issue करें। यस बैंक ने किए थे, फिर कांड हो गया, AT1 bond को कैंसिल करने पड़े। वो सब देखते हुए SEBI ने कहा है कि म्यूचुअल फंड कंपनियां जिनका काम है ग्राहकों से पैसा लेंगे, अलग-अलग शेयर बॉन्ड में इन्वेस्ट करेंगे। तो कोई भी म्यूचुअल फंड कंपनी वो जितना पैसा इन्वेस्ट कर रही है उसका टेन परसेंट से ज़्यादा AT1 Bonds में इन्वेस्ट नहीं कर सकती। ये सब SEBI के टेक्निकल नॉर्म्स अपने एग्जाम के लिए काम के नहीं। AT1 Bonds क्या है वन लाइन में याद होना चाहिए, और वो तो हमने win20 Series में ही पढ़ लिया था, AT1 और यस बैंक का स्कैम। आगे बढ़ो, पेज टू थ्री फोर फाइव पे कुछ काम का नहीं आज। Page six, National Safety Week के बारे में बड़ा सा एडवर्टाइजमेंट। 1965 में लेबर मिनिस्ट्री के नीचे नेशनल सेफ्टी काउंसिल बनाई गई थी, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद, जिसका काम है रोड एक्सीडेंट से लेके फैक्ट्री में काम जो कर रहे हैं मजदूर, गॉगल्स और हेलमेट और ग्लव्स सब पहन के चले। असल में फोर्थ मार्च को सेफ्टी डे के रूप में मनाया जाता है, लेकिन पूरा एक वीक भी मनाते हैं ताकि और अवेयरनेस फैलाई जा सके। खैर एग्जैक्ट कौन सी तारीख को मनाते हैं तो ये कोई सेफ्टी डे कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, जैसे एनवायरनमेंट डे या वीमेंस डे की हम याद करके चले, लेकिन नेशनल सेफ्टी काउंसिल इस part of the labour ministry ये याद रखना चाहिए ईयर बुक इन्फॉर्मेशन में। पेज सेवन बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट काम के नहीं। पेज एट कॉलम में टॉप राइट कॉर्नर में कुछ बार वो सुविचार दिए जाते हैं, तो इस बार हिस्टोरियन जेम्स ब्राइस का quotation, patriotism consists not in waving the flag but striving that our country shall be righteous as well as strong. राष्ट्रभक्ति का मतलब ये नहीं कि झंडा लहराते रहो, लेकिन ये सुनिश्चित करना कि अपना देश सत्यनिष्ठा से काम करे और मजबूती से काम करे। मतलब कि इनडायरेक्टली इंडियन एक्सप्रेस वो अरविंद केजरीवाल को सुना रहा है जिन्होंने देशभक्ति Budget के नाम पे 45 करोड़ अलॉट किए 500 झंडे लगाने के लिए। एनीवेज, कॉलम की बात करें, लेफ्ट साइड पर दो दो पैराग्राफ के छोटे कॉलम में पहला है Leadership के बारे में। हमने कल ही देखा था कि उत्तराखंड में पिछले 20 सालों में 9 बार चीफ मिनिस्टर बदल गए, तो इसका कारण क्या हो सकता है। उसी के रिफ्लेक्शन में कि जब से केंद्र में इंदिरा गांधी की सरकार बनी तो असल में जो कैबिनेट सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होता है उसकी जगह एक प्रकार से प्रेसिडेंशियल स्टाइल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन कि प्राइम मिनिस्टर खुद ही डिसीजन ले और बाकी सब कैबिनेट मिनिस्ट्री जी सर जी सर करते रहे। तो मतलब कैबिनेट नहीं, वो जैसे अमेरिका में प्रेसिडेंट सारे डिसीजन लेता है ऐसा ही इधर भारत में रिफ्लेक्शन आने लगा। और उसी को देखते हुए बाद के वर्षों में बहुत सारे चीफ मिनिस्टर ने भी सिमिलर मॉडल रेप्लिकेट किया। चाहे आप गुजरात के भूतपूर्व चीफ मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, तमिलनाडु में जयललिता, बिहार में नीतीश कुमार, उत्तर प्रदेश में मायावती, वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी, केरला में पिनराई विजयन, ये सब में कॉमन चीज़ क्या है? पर्सनालिटी ड्रिवन पॉलिटिक्स और सरकार के जो इम्पोर्टेंट पोर्टफोलियो होते हैं, मतलब अलग-अलग मेन मेन मंत्रालय जो, जैसे होम गृह विभाग पुलिस वाला, रेवेन्यू, इंडस्ट्रीज, मिनरल, ये सब वो अपने पास, सीएम ये सारे चार्ज अपने पास रखता है। और बाकी के जो सस्ते वाले मंत्रालय होते हैं जैसे tourism, pilgrim, printing stationery, sheep and wool development, ये सब बाकी के लीडर्स को वो उसके मिनिस्टर बना देता है। और फिर सारे ही इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट उन्होंने अपने पास रखे हो, जैसे home revenue, finance, industry, mineral, वहाँ पर वो आईएएस ऑफिसर, सेक्रेटरी रैंक के जो ऑफिसर होंगे उनके साथ मिलकर सीएम अकेले से ये सारी चीज़ें चलाएंगे। तो बाकी सब मिनिस्टर वो कुछ नेगोशिएट करे, कंसेंसस बनाए, ये सब होता नहीं। और जो आईएएस ऑफिसर बचते हैं वो भी सीएम को यस सर यस सर करके it becomes like my way और हाईवे अप्रोच। उत्तराखंड में वही सारी प्रॉब्लम्स चली रही थी, साथ ही साथ पेट्रोनेज, किनशिप, कास्ट, जैसे जो भूतपूर्व सीएम थे वो कुछ कह रहे थे कि कैपिटल को शिफ्ट करके गायरसेन नाम की जगह पर बनाया जाए। तो ये सब के चलते जो अस्थिरता वहाँ पर जो महत्वाकांक्षी नेता होते हैं वो पार्टी एक पार्टी से दूसरी पार्टी में आते जाते रहते हैं, जिसी के चलते पिछले 20 साल में 9 बार सीएम बदल चुके हैं। ऐसे एक और भी समाचार है केरला में, वहाँ पॉलिटिकल पार्टी सीपीएम ने ये तय किया है कि हमारे एमएलएज विधायकों पर 2 टर्म लिमिट हम लागू करेंगे। मतलब जो 2 बार हमारे पक्ष से टिकट लेकर विधायक बन चुका है तो उसको तीसरी बार टिकट नहीं देंगे चुनाव लड़ने के लिए। इससे फ़ायदा क्या होगा, नौजवानों को, नए लोगों को भी विधानसभा में बैठने का मौका मिले। वरना कई सारे पार्टी कार्यकर्ता सालों साल काम करते रहते हैं लेकिन कभी उनको टिकट नहीं मिलती, और उसमें से जो ज़्यादा एम्बिशियस महत्वाकांक्षी होते हैं वो फिर ये पार्टी छोड़ के किसी और पार्टी में चले जाएं या फिर एंटी पार्टी एक्टिविटी करते रहें, जैसे वो कर्नाटक में अलग अलग सीढ़ी बनाते रहते हैं। और दूसरा प्रॉब्लम, अगर एक ही लीडर को एक ही जगह से बार बार टिकट मिलता रहे, 4 बार, 5 बार, 10 बार, तो फिर वो पार्टी आइडियोलॉजी ड्रिवन पॉलिटिक्स की जगह वो अपनी पर्सनालिटी कल्ट ड्रिवन पॉलिटिक्स शुरू हो जाती है। और उसी के चलते जो आगे हमने देखा leadership problems, challenges chief minister के, वो सब शुरू हो जाए। खैर, तो mains paper 2 polity, mains paper 4 leadership qualities, कि लीडर ने सारी चीज़ खुद नहीं करनी, उसने दूसरे भी टैलेंटेड केपेबल पर्सन्स को आगे बढ़ने का मौका देना चाहिए। ये सब सोचने लिखने के मुद्दे। दूसरा छोटा कॉलम है दिल्ली स्टेट गवर्नमेंट का देशभक्ति Budget और 500 झंडे लगाए जाएंगे वगैरह, एग्ज़ाम के लिए काम का नहीं। मित्रों, आप जब UPSC इंटरव्यू में जाते हैं तो आपने जो फॉर्म में लिख के रखा हो कि I am belonging to this Uttarakhand, मतलब जो आपका पोस्टल एड्रेस उधर लिखा हो आपने, मध्य प्रदेश, राजस्थान, ओडिशा या कुछ, तो फिर उस स्टेट के बारे में they will ask you question, आपने होम कैडर में कौन सा स्टेट लिखा है उसके बारे में प्रश्न पूछेंगे। तो अगर वहाँ कहीं पर भी दिल्ली का जिक्र नहीं है तो फिर हमने दिल्ली के Budget में एक हद से ज़्यादा दिमाग खर्च नहीं करना चाहिए। कई सारे सीनियर स्टूडेंट वो काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं, वो दिल्ली कोचिंग के लिए भी जाएँ फिर भी अपने एप्लीकेशन फॉर्म में वो हमेशा एक ही एड्रेस रखते हैं। मान लीजिए उत्तराखंड तो उत्तराखंड, मध्य प्रदेश तो मध्य प्रदेश, ताकि क्या फॉर्म में आपका एक ही एड्रेस रहे तो आपको अलग अलग 10 जगहों के बारे में उसकी ज्योग्राफी और पॉलिटिक्स और Economy तैयार नहीं करनी पड़े। तो मैंने घाट घाट का पानी पिया है, अच्छी बात है, लेकिन उसका ढिंडोरा पीटने की आपको UPSC फॉर्म में ज़रूरत नहीं, उतनी आपकी मजूरी बढ़ जाएगी नए नए टॉपिक्स तैयार करने में। और दूसरा, ये तो मैं इंडियन एक्सप्रेस की गुजरात एडिशन पढ़ रहा हूँ तो इन्होंने Delhi Budget को ज़्यादा फुटेज नहीं दिया, लेकिन हो सकता है द हिंदू का अगर वो पढ़ रहे हैं आप दिल्ली एडिशन तो वो तो बढ़ चढ़ के सब घी दूध की नदियाँ बह रही है करके बनाया होगा। Then also you should keep in mind कि आपके रिटन एग्जाम और इंटरव्यू स्टेज पर वो कितना काम है। Are you writing Delhi as an address in your form, then you should worry, otherwise not. आगे बढ़ो। तीसरा कॉलम है म्यांमार में प्रचंड धमाल और कैसे एक 19 साल की महिलाओं को पुलिस ने गोली मार दी वगैरह, दुखद समाचार। लेकिन कॉलम के रूप में जो लिखा है बहुत उपयोगी नहीं। पेज 8 के बड़े कॉलम में एक तो वो सोशल मीडिया पर सॉफ्ट टच रेगुलेशन, और इसमें ये हर 2-3 दिन पर कोई ना कोई आके बोलता है कि उससे ये फ्रीडम ऑफ स्पीच चला जाएगा वगैरह पलाडिम का। भाई सुप्रीम कोर्ट को जजमेंट देने दो, खुद से हम अपना बना के चलते रहें, एग्जाम के लिए बहुत काम का नहीं, आगे बढ़ो। फिर छोटी बहू मेगन मार्केल और सासू माँ क्वीन एलिजाबेथ की कभी खुशी कभी गम की बड़ी सी कॉलम जो एग्जाम के लिए काम की नहीं। पेज 9 एक कॉलम है सी रंगराजन कि अगर हम फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाएं, मतलब अलग-अलग किसानों को एक समूह में जोड़कर वो साथ में खेती-बाड़ी करे, कुछ फूड प्रोसेसिंग करे, तो कैसे फ़ायदे हो सकते हैं। लेकिन इसमें जितना उन्होंने बढ़ चढ़ के बताया है इतना सब एग्जाम के लिए काम का नहीं। दिस परसेंट that percent वो तो दो लाइन में वैसे भी लिख सकते हैं, एक आध दो आपने योजनाएं तैयार की हो तो। दूसरे column vice president M Venkaiah Naidu Bharat के सब वैक्सीनेशन कैंपेन में, लेकिन नया जानने को कुछ नहीं। तीसरा कॉलम विवेक देबरॉय, उन्होंने लिखा है गटर के ढक्कनों के बारे में, मैन होल कवर्स। खैर इसको हम आर्ग्यूमेंट को थोड़ा आगे ले जाएं तो पुलिसिंग या पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में एक थियरी है ब्रोकन विंडो थियरी, कि अगर शरारती नौजवान पत्थर मार के कांच तोड़ देंगे किसी घर का और पुलिस उनको पकड़ेगी नहीं तो टूटा हुआ कांच देखकर दूसरे बड़े अपराधी मौज में आ जाएंगे कि ये तो कांच तो टूटा ही ना, अंदर जाके थोड़ी चोरी कर लेते। If the small crimes are not prevented it will result in bigger tragedies and bigger crimes. तो पता चलता है कि ये भारत सरकार सोलर स्ट्रीट लाइट लगाती है कि पूरा दिन सूर्य प्रकाश से चार्ज होती रहे, उसमें कुछ एलईडी बैटरी होगी, वो सब एनर्जी स्टोर करेगी और रात में उसी एनर्जी से, इलेक्ट्रिसिटी से स्ट्रीट लाइट चलेगी। लेकिन कई जगह हम पाते हैं कि ऐसी जो स्टोरेज बैटरी कोई शरारती तत्व उसको चोरी करके ले जाते हैं, उसको कोई ऑटोमोबाइल स्पेयर पार्ट वाले को बेचते होंगे या घर में लगा के रखते होंगे अगर वो झोपड़े में रहते हैं और उधर उनको सौभाग्य योजना में बिजली का कनेक्शन नहीं मिला, लेकिन फिर भी मोबाइल चार्ज करके पबजी खेलना हो तो ये सब बैटरी काम में आती। But as a result street light चलेगी नहीं तो वहाँ पर उजाला नहीं होगा रात को, तो जो लोग जा रहे हैं तो रॉबरी, ईव टीजिंग, महिलाओं की छेड़खानी, rape, murder, anti social elements के हौसले बुलंद हो जाते हैं। यानी इधर भी स्मॉल क्राइम, बैटरी चुरा लिया, लीडिंग टू बिग क्राइम। ये भारत में मैनहोल कवर, गटर के ढक्कन, शुरुआत में हम लोग कास्ट आयरन लोहे के बनाते थे, लेकिन फिर कुछ लोग उसको चोरी करके कबाड़ी में बेच देते थे लोहे के वजन के हिसाब से। तो एक तो ढक्कन चोरी होते रहते हैं, फिर अलग-अलग जगह हम कंक्रीट सीमेंट के ढक्कन लगाते हैं, लेकिन अगर हैवी व्हीकल जा रहा है तो कुछ बार उसमें भी ख़राब क्वालिटी का ढक्कन बनाए हो because of corruption and profiteering, तो वो टूट जाता है। और फिर गरीब परिवार के झोपड़े में रहने वाले छोटे-छोटे बच्चे इधर-उधर घूमते उसी गटर में गिर जाते हैं, कुछ बार मर जाते हैं, बाहर निकले तो अपाहिज रह जाते हैं। अभी ये सब देखते हुए कुछ लोग सोच सकते हैं कि नहीं वो तो गरीब है इसलिए स्ट्रीट लाइट की बैटरी चुराते हैं, वो तो गरीब है इसलिए मैन होल का ढक्कन चुराते हैं। But that can not be an excuse, that can not be condoned. उसको माफिया, उसको अनदेखा नहीं कर सकते क्योंकि इसके चलते काफ़ी और बड़े नुकसान हो रहे हैं। So strict action is necessary. मैं गुलाब का फूल सबको दूंगा और उनका हृदय परिवर्तन हो जाएगा, इंफॉर्मेशन, एजुकेशन, कम्युनिकेशन, भाई वो सब बाबू सोना टाइप की चीज़ों से ही काम चल जाता है, तो पुलिस को डंडा और बंदूक क्यों दिया जाता है। खैर, तो Ethics केस स्टडी में जब लिख रहे हो तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखना है। गौर करने वाली बात यह भी है कि भारत देश से हम लोग कास्ट आयरन के मैनहोल कवर्स यानी लोहे के ये गटर के ढक्कन अमेरिका और यूरोप को एक्सपोर्ट करते हैं। उसका मतलब वहाँ पर भी थोड़े बहुत तो गरीब लोग होंगे, लेकिन वो उसको चुरा के कबाड़ी में बेचने नहीं जाते, या फिर कि वहाँ पुलिस ठीक है इसलिए ऐसा नहीं होता होगा, तभी तो वो मेटल कवर यूज़ कर रहे हैं। एनीवेज पेज टेन, इलेवन कुछ काम का नहीं। पेज ट्वेल्व, पर्सन इन न्यूज़ में एम वी स्वर्ण कृष्णा, ये एक ऑयल टैंकर जहाज जो मुंबई से निकला गुजरात के वाडीनार पोर्ट तक पहुंचा। इसकी खास बात यह है कि ये ऑयल टैंकर में सभी के सभी क्रू मेंबर्स महिलाएं थी। तो नॉन IES एग्जाम में एम वी स्वर्ण कृष्णा क्या था, कुछ वेल रिसर्च का था, कुछ रेफ्यूजी को वापस लाने का टैंकर था, या so it is a oil tanker, all women oil tanker. Page thirteen politics के समाचार, उसमें काम की चीज़ हमने आगे ही देख ली। केरला में two term limit for the C P M leaders. Page fourteen international relation में वैक्सीन मैत्री, कैसे भारत देश सब दूसरे गरीब देशों को, Nepal, Bhutan, Myanmar, Seychelles, Mauritius वगैरह को वैक्सीन दे रहा है और उनका दिल जीत रहा है। लेकिन दिल्ली हाईकोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि भारत सरकार ने सबसे पहले भारत के लोगों का ही गुडविल, विश्वास, सौहार्द उसको प्राप्त करना चाहिए, क्योंकि कुछ न्यूज़पेपर रिपोर्ट में हमें पता चलता है कि भारत ऐसे देशों को भी वैक्सीन दे रहा है जो कि हमारे साथ इतने मित्राचार नहीं रखते और चीन की गोद में जाके बैठ जाते हैं, तो उनको सब कोटा चलता रहे और भारत के लोगों को टाइम पर वैक्सीन नहीं मिले, ऐसा नहीं होना चाहिए। खैर वैसे सोचने का विषय, लेकिन सीधा-सीधा एग्जाम में लिखने बोलने लायक मुद्दा बनता नहीं, क्योंकि इसमें सरकार और उसकी फॉरेन पॉलिसी की परोक्ष रूप से निंदा दिख रही है। क्योंकि ये भी तो हो सकता है कि वो देश भले अभी चीन की गोद में बैठ गए, लेकिन हम उसको वैक्सीन देंगे तो उसका भी दिल जीत के वो हमारी गोद में बैठ सकता है। और दूसरी बात कि भारत में भी वैक्सीन देना तो जारी है, लेकिन बहुत सारे लोग वैक्सीन लेने ही नहीं आते, तो ये बात भी नहीं है कि इधर कोई शॉर्टेज हो गई है वगैरह वगैरह। खैर मित्रों, कोरोना क्राइसिस के दौरान जनता से चंदा लेने के लिए एक PM Cares Fund बनाया गया था। उसकी कंट्रोवर्सी चल रही है कि उसमें अदानी, अंबानी, टाटा ने इतने सारे करोड़ पैसे लिए और वो सब कैसे यूज़ हुआ वगैरह। ये PM Cares Fund क्या है हम लोग पहले ही win21 Series में पढ़ चुके हैं, देख लेना। अभी उसमें ये सब कंट्रोवर्सी हर जगह अदानी अंबानी वाली चलती रहे तो एग्जाम के लिए वो काम की नहीं। अमेरिका के डिफेंस सेक्रेटरी भारत की यात्रा पे आ रहे हैं अगले हफ्ते, तो पहले उनको आने दो, कोई अग्रीमेंट साइन करने दो, अभी से उसको फॉलो करने का कोई फ़ायदा नहीं।
आगे बढ़ते हैं पेज 15 Explained सीरीज़। अगर कोई वैक्सीन पे लिखा हो Clinical Trial Mode तो उसका मतलब क्या कि वो वैक्सीन की जो भी बोतल है उसका अभी फेज़ थ्री Clinical ट्रायल का फुल डेटा आया नहीं है। अगर पेशेंट को दिया, उसको कोई सीरियस रिएक्शन आता है तो कंपनी उसको कॉम्पेंसेशन देगी, मुआवजा देगी। और तीसरा, क्योंकि Clinical Trial Mode में ये वैक्सीन, तो कंपनी ने बहुत फ्रीक्वेंटली बार-बार सरकार को उसके सब सेफ्टी के डेटा देने पड़ते हैं। तो अभी 2021 मार्च महीने में वैक्सीन की सब्जेक्ट एक्सपर्ट कमेटी यानी SEC, उन्होंने CDSCO जो कि इसका रेगुलेटर है उसे सिफारिश की है कि ये भारत बायोटेक की जो कोवैक्सीन वैक्सीन बनाई गई थी उसका सपोज सारा डेटा आ चुका है, तो अभी उस पर से Clinical Trial Mode वाला लेबल स्टिकर उस पर से हटा देते हैं। बाकी अलग-अलग देश में कोरोना के कौन से म्यूटेशन और वेरिएंट्स निकल रहे हैं, इतना माइक्रोस्कोपिक इन्फॉर्मेशन परीक्षा में फ़ायदेमंद नहीं। आगे बढ़ो। फिर किसी कोई ऑर्गेनाइजेशन ने सर्वे करवाया कि नौजवानों को क्या चाहिए, नौकरी चाहिए, पबजी चाहिए, कुछ काम का नहीं। पेज 16 वर्ल्ड न्यूज़ में कुछ काम का नहीं। मलेशिया में एक नियम था कि क्रिश्चियन मैगजीन्स, क्रिश्चियन पब्लिकेशन वो अपने आर्टिकल्स में अल्लाह शब्द का उपयोग नहीं कर सकते, लेकिन अब मलेशिया की कोर्ट ने कहा है कि वो कर सकते हैं। लेकिन मित्रों ये सब ऐसी माइक्रोस्कोपिक इन्फॉर्मेशन है, हर एक चीज़ काम की नहीं। इनमें से कौन से देश के कोर्ट ने कहा है कि अब अल्लाह शब्द यूज़ कर सकते हैं Christian publication house, Syria, Malaysia? भाई आप पुराने पेपर देखिए, कौन आपको ऐसा पूछ रहा है। At least that is not happening in UPSC, so don't waste time. उसी तरह यूरोपियन यूनियन के कुछ देश, वहाँ पर क्रिश्चियन रिलीजियस कम्युनिटी वो ज़्यादा ताकतवर है, तो वो अपने म्यूनिसिपैलिटी में, अपने स्टेट गवर्नमेंट में ऐसे अलग-अलग रेजोल्यूशंस पास करवाती है कि एलजीबीटी कपल को रिकग्निशन नहीं देना चाहिए या सेक्स चेंज ऑपरेशन करने की अनुमति नहीं होनी चाहिए वगैरह। तो ये सब एलजीबीटी ग्रुप्स, उन्होंने कुछ आंदोलन चलाया कि पूरे यूरोपियन यूनियन को एलजीबीटी Freedom Zone डिक्लेयर किया जाए, ताकि उसके हर एक देश के अंदर ये सब अधिकार उनको मिले, शादी करने के, सेक्स चेंज ऑपरेशन करने के, बच्चा गोद लेने के वगैरह वगैरह। और इस पर यूरोपियन पार्लियामेंट में डिबेट और उसके बाद रेजोल्यूशन पास होना, तो पास होगा फिर पढ़ेंगे, अभी तो ये ट्रांजिशनल स्टेट में। अमेरिका के मशहूर न्यूज़ एंकर रॉजर मड का देहांत दुखंत, बट एग्जाम के लिए काम का नहीं। रशिया और चाइना ने एग्रीमेंट साइन किया कि हम लोग चाँद पर एक रिसर्च स्टेशन बनाएँगे, तो पहले उसका कुछ नाम उनको देने दो कि माओ स्टालिन रिसर्च सेंटर या कुछ, तो फिर हम तैयार करने बैठे, अभी तो नाम बनना बाकी है। मित्रों साउथ एशियन कंट्रीज़ में एक तो सार्क समूह है, फिर है BIMSTEC, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, जिसमें ये बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड, ये सब कुछ लोग हैं। और उनके विदेश मंत्रियों की बैठक होने वाली थी फर्स्ट अप्रैल को, तो श्रीलंका के फॉरेन मिनिस्टर ने म्यांमार के फॉरेन मिनिस्टर को इनवाइट किया।
जो कि शायद अभी उनकी जो मिलिट्री ने अपना आदमी वहाँ पर बिठाया, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड शायद नहीं है, तो इसके लिए श्रीलंका का विरोध हो रहा है। खैर वो कंट्रोवर्सी काम की नहीं, लेकिन बे ऑफ बंगाल इनिशिएटिव ओके, वो कब स्थापना हुई थी, वो सार्क से नया है या पुराना, आसियान से नया है या पुराना, कौन से मेंबर ऐसे हैं जो उधर सार्क में हैं पर आसियान में नहीं, या फिर BIMSTEC में नहीं, या शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में नहीं, ऐसे कुछ अंदाजे हमको होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं page 17 economy. Department of telecom ने टेलीकॉम लाइसेंसिंग कंडीशन में कुछ अपडेट्स किए हैं कि ये जो भी जियो एयरटेल कंपनियां वो अपना पूरा जो भी टावर नेटवर्किंग इक्विपमेंट परचेज कर रही हैं तो वो नॉन ट्रस्टेड सोर्सेज से परचेज नहीं कर सकती। और नॉन ट्रस्टेड सोर्सेज मतलब क्या, वो चीन की हुए कंपनी, जेड टी कंपनी, जो कि अपने सब नेटवर्किंग हार्डवेयर में ऐसे सब बैकडोर और मालवेयर लगा के रखती हैं जिससे चाइनीज़ सरकार डेटा चुराती रहती है। खैर तो अभी थोड़े दिन पहले हमने वो पढ़ा था कैसे मालवेयर के चलते एलेजेडली महाराष्ट्र में बिजली चली गई थी, तो सरकार ने साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव करने के लिए क्या क्या करना चाहिए उसकी जब आप मेंस Answer Writing करते हो तो ये भी एक कोट करने का कि ये काम हो, हो रहा है। Economy में पर्सन इन न्यूज़ में Chief Statistician ऑफ इंडिया, जो कि ministry of statistics and programme implementation के नीचे ऑफिसर होता है, तो अभी नियुक्ति हुई है जी पी सामंथा 2 साल के लिए, तो नॉन IES एग्जाम में याद रखने लायक चीज़। इसके अलावा Economy में कुछ काम करने इधर उधर शेयर बाजार और इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड की बातें। पेज 18 स्पोर्ट्स में आज कुछ काम का नहीं, तो ये था गुरुवार का न्यूज़पेपर।